ताज़ा है, मेरे कहल से तकरीवन 37-38 साल हो रहा है इस गाले को और मैं पहली बार राजा साफ से मिल रहा था, इलाय राजा जी जो भारत वर्ष के वन आफ दी तोक्मोस्ट और हाइस्ट टैलेंटेट संगीलकार जिनने मुझे खुबसुरत गाना दिया, जब पहली बार मैं मिला इसे मिल पल साथ आदमी चोटी कर सफेद गुर्ता और यूंगी सफेद और भस्त में लगाया हुआ था और पुपर वाला साक्षी है मैं बहुत ज्यादा उनके बारे में नहीं जानता था क्यूंकि साथ इंडियन फिल्म्स की दर्फ म्यूजिकली मैं बहुत था सबसे पहले लांग्विज की प्रावलन थी मगर संगीत तो सारे वर्ड में वही है सारे गामा बादा निसा सानी तबह महारे साथ मगर होता है ना कि एक वर्ड समझ में आये म्यूजिक के साथ साथ तो उस गाने का ज्यादा मजाता है तो राजा साथ को मुझे उत्तम सिंग जी हमारे संगीतकार है और केरसी लाड वो दोनों जने लेके आये थे कि इनके सद्मा के दो गाने गाने हैं नई फिल्म है और पहली हिंदी फिल्म कर रहे ते राजा साथ मगर इतना मजा आया मुझे याद है एजन्देगी जब गाना रिकॉर्ड हो रहा था कोई देट पॉने दो सो ब्यूदिशन्स थे और उसके अलावा गाना सुनने के लिए हमारी इंडेस्ट्री के बहुत बड़े-बड़े मुझिशन्स कुछ मुझिक दरिटर्टेस्ट कली गाना सुनने आये थे कि राजा साब किस तरह काम करते हैं अब सोचिए वो मनजर क्या होगा वो बहुत बड़ा उत्सव था फिल् और मज़े की बात है कि पहले दो, धाई, तीन साल हाला कि ये गाना बहुत पॉपुलर है ये मुझे मालूम ही नहीं था, ध्यान ही नहीं आया क्योंकि आप सब की दुआ उसे रोज कभी-कभी तीन-तीन चार-चार गाने गाया करता था मैं इस स्टूडियो से उस स्टूडियो जब एक प्रोग्राम में शायद देली में था ये प्रोग्राम और स्टेज पे मुझे कम से कम नहीं तो भी पचास चिठियां आये थी कि ऐ रहे जिंदे की गले लगा ले गाना में आप गाने रहें तो मेरा ध्यान गया यह तो राजा साब का गाना है आप बिलिद करेंगे मैं ने अनौंस किया कि भाई लो ये गाना मुझे मेरे पास नहीं है क्या कोई मुझे वर्ड्स दे सकता है तो मैं एक दो गाने के ग्याप के बाद में गाना कोशिश करता हूँ गाने की आप सोच नहीं सकते साथवे आठवे मिनिट में एक खुबसुरत सी लड़की गाना लिखे लेके आई तो और ज्यादा अच्छा लगा और फिर मैं अंदर गया गाना दो-तिन बार सुना मैंने अब फिर मैंने आके वो गाना गाया और मुझे तीन बार गाना गाना पड़ा हूँ तो आप सोचे उस गाने की क्या अपड़ारिटी हो सकी है और उस गाने को अभी लेटेस्ट भी गाया गया है, तो और भी ज़्यादा अच्छा लगता है, हमारे बच्चे नहीं गाया है, मेरे बेटे जैसा है आरजीन सीमुत। और जब श्रीदेवी जी इस दुनिया में नहीं रही, तो कम से कम जब जब भी उनका यूट्यूब पे या कोई खबरों में आता था तो पीछे गाना बुस्ता था, तो ये गाने की ये किस्सा है इस गाने का एक किस्सा सुधिर जी नहीं कोजे बताया, आपको बड़ा मजा ह या उसको सुनके बात्चितने की है तो जब इलिया राजा साब आये और साब ने देखा तो एक इश्वर सुरूप वो वेक्तित है और एक इश्वर जब दूसरे इश्वर से मिलते हैं तो आपस में एक दूसरे की चीजे से हो होती है उस टीम में इन 14 या 15 साल का बच्चा पूर सी सब्सक्राइख करें पर दिखंग अपर इस तरी कुछ सब्सक्राइब आपी लाइट को जिस प्रकार आप भी समझते हैं कि हमारी लाइक में कितनी परेशानिया है लेकिन उन छोटी सी छोटी सी खुशियां हमारी उन सब परेशानियों को दूर कर देती है वही है यह जिन्दगी गले लगा ले सुरेश वाटकर साफ और ये मेरा वादा है दोस्तों आप से कि इस प इस प्रोग्राम में आने वाले हैं जो हो सकता है आप लोगों नहीं सुने हो तो खटे और मीठे तो आप जान सकते हैं कितनी खटास होगी और मीठे में इतनी मिठास होगी दो से तीन पेश टिखाय लिखे जा सकेंगे आप उनसे खटे में आम दोगों के लिए तो मैं कर दो दो भी इनकी प्रोडक्शन का studio refuel, तो refuel तो रोज ही करना पड़ता है, तो पिर scooter हूं या आपकी rolls royce हो, पेटॉल तो वही पड़ता है, तो मज़ा तो पेटॉल का ही आने वाला है, और मैं चाहता हूं यह मैं पहली बाद जिंदगी में इस तरह का कोई शो प्रोग्रा सब्सक्राइब कर रहा हूं सब्सक्राइब कर दोस्तों यह एक फूल है एक प्यारा सा फूल है जिसकी खुश्मू महकना बहुत रदी शुरू कर देगी और आप उसकी खुश्मू सुनके इतना आपको फ्रेशनेस मिलीगी और यह कारवा आगे बढ़ता चला जाएगा चाहे वो शोस के माधियम से हो चाहे पॉडकास के माधियम से हो लेकिन मज़ा आप सबको जरूरा है आए जिन्दगी गल लगल हमने भी तिरे हरे इक रम को गले से लगाया है है दोस्तों मैं चाहता हूं कि पूरा यह गूंज उठे यह इतनी सुरी लिया आज जो आप सुर रहे हैं और ब्लेस्ट कि सुरेश जी हमारे बीच में लाइक आपको यह गाना देगे कि कोह बड़ा आश्यवाद है आप बड़े आप उबन में चोटी भी आप इसे लिजे और जोर दार तालिक हो जादी जाए तो बहुत सारी लोग है इनके बापा और अबाद कर जी है हमारे मुंदी साहब है बहुत सारी लोग है हमारा काम गया वंजी वंचिव उदर बशाब बढ़ा है सब बाल गुपा है और मैं जो जब बहुत अच्छे दोस्त मिलते हैं तो मैं बहुत अच्छा जुम्रा यूज करता हूं कि आज हम सब पुराने पापी इंगठे होगा आज पाप के लिए जोड़तर तलिया बजाती है इतना पुन्या है इस पाप में कोई सोच नहीं सकता इसे भी बोल चकते हैं खुश्मुदा चावले दोस्तों ये कंपनी है स्टूडियो रिफ्यूल रिफ्यूल मेरा ऐसा मानना है दिए मेरी वेक्तिकत सोच है लेकिन आपके साथ शेयर कर रहा हूं और इतने बड़े इतने मजह हुए और उन्हें लेजंडरी कलाकार है ये इनके साथ शेयर गया तो मुझे इनके अशिरवात सुरूं ये कहा हां तो आप समझ की ये स्टूडियो रिफ्यूल के अंसर की मेरा ये मंगना है कि ऊपर इस्ष्वर जब हमें कुछे धर्ती पर बेशता है तो एक फ्यूल डालके बे बरगाय्स सेंगे तो से की ड़ी पूर आप धर जानुसाइlles नहीं को है रहते हैं मेरा मानना ये हैं कि संगीत में इतनी पागत है इतनी पागत है कि जो सुर्ष है ये आपकी जिंदगी के हर जगे अब बनके आपके शरीर में रहते हैं आप साह बोलेंगे तो आपके तो मेरा मानना है, और इस संगीत के इतने बड़े महान बुरू इस संगीत के अगे बढ़ाने जा रहे हैं, और इस संस्क्रिति को पूरे पूर जोर शोर से आगे बढ़ा रहे हैं तो मेरा ये मानना है कि स्टूडियो रिफ्यूल का मतलब सिर्फ ये था कि आप सब लोगों को आप सब लोगों को जो आप डिजर्व करते हैं ऐसा संगीत दुबारा से दियाता है और इसी मुहम को लेकि हम लोगों नहीं शुरू किय आप अपने हाप चल पड़ता है कि ये क्योंकि अध्यात्म के साथ जाना बजना जुड़ा हुआ है तो आपको उपरवाले के साथ जोड़ी देता है कि सुरेश जी शुरेश रहुत का जनम दिन है तो क्या बहुती अधर शुप ये इतिफाक है कि आप जिन्दगी को अधरे लगा रहे है क्योंकि जनम दिन के अवसर पर किनोंगी सिप्रेट और बटे तो इसके और तो ये कोइंसेड़न्स के बारे में कुछ मताइए कि बहुत अच्छा और बहुत खुबसुरत कोइंसेड़न्स हुआ है सदेनली कुमार जी और रभन भाई आए मेरे पास तो दो सेकंड के लिए मुझे लगा कि अले वाँ ये तो बहुत इची बात है और रेडियो के लिए मैंने कभी फौजी भाईयों के लिए गया था ये पोई इंटर्व्यू हो उसके लिए गया था मगर ये प्रोग्राम जो होगा कि मैं अपने खटे मिटे इससे गानों के साथ मैं लोगों को सुनाओंगा और ऐसे गाने हैं जो लोगों ने सुने होते हैं बहुत बास बास ऐसी चीज़ें होती है कि मैं कहीं जाता हूं और समझ देजिए इंडिया में भी इंडिया के बाहर कोई गाना गया था हम तो सडेनल इनों बेंदूस्री को देखते हैं अच्छे ये इनों ने गाया हुआ हुआ है तो ये कब पॉसिबल होता है जब आपके गाने रेडियो बहुत जादा बचे जाते हैं दोस्तों ये ब इतने सुरिली चीज को बार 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 बजाएं तो यही इस मर्ण है यही इस प्रोग्राम की आत्मा है कि किसी प्रकारसे ये प्रोग्राम लेडियो पर आए आप वो शुडिले गाने वो सुरीला संवीत दुबारा से सुनना शुरू करें ये मुहीं में आप सब लों का कि इस पूरे प्रोग्राम का मर्म समझें सुरेज जी की एक साधना समझें इसको कि वो इस अपने हर एक शन को वो संगीत के साथ जीना चाहते हैं मैं यह चाहता हूं कि सुरेज जी का बर्दे हम सुरेज जी के साथ जीमत भर रहे हमारी सब के उमर में लग जाए वह इतना आगे विप्तित को बढ़ा है और इस मुहिम को इतना आगे चलाए बस यह सब आप लोगों का अशिरवाद आप से दूआ से हैं इसके लिए मैं आप आप से बहुत बहुत धन्यवाद बोलता हूं आपको और यह आप साथ दे इस मुहिम में तो हम लोग आगे बढ़ जाएंगे सुरेश्टी अरजीत ने भी यह गाना गाया है तो आपको उनकी गाईकी के बारे में क्या थेना खेर हो तो किसी इसके लिए मोहताज ने है लिगिन क्या खेहना चाहेंगे कि बहुत अच्छा गाने वाला लड़का है और मुझे अगर पूछें तो बहुत तयार सिंगर रगो तो क्लासिकल भी ऐसा काता है कि आदमी हैरान हो जाए तो और हमारे बेटों जैसा है पत्मा को तो अभी भी वह मॉमी बोलता है कि उसकी फेम गुरुपूल में यह उसकी मेंटर थी सबसे ज्यादा दुख लगा जिस दिन उसको इनने निकाल दिया पांचमे नंबर पे चटे नंबर पे पत्मा इतना रोई थी आके घर में तो मुझे रोज कहती थी कि जुरेश जी आप उस लड़के को सुने आप क्योंकि वो सही में म्यूजिकल दुनिया में अपने आप में मस्त रहता था था वो बाकी के बच्चे हो सकता है मस्ती कर रहे हुए हूंतर ये एक कोना पकड़ के सुर्मंडल लेके गाने का रियाज करते बैठता था जब उसका मैंने गाना सुना ऐज जिन्दगी बहुत खुबसूरत लगा हूं उसने अपनी आवाज में एक बहुत खुबसूरत उसका गुलाब बनाया था उसने जो उनको बहुत अच्छा लगा अग्वान उसकी हमेशा रक्षा करें और भरपूर गाते रहें ये हमारी थ्वाईश है और उसका आश्किरवाद है अच्छा मेरे दो सवाल है ये कौन से रेडियो पे आएगा बेले नाश्मली और इंटरनाश्मली एक भी इनाश्मली और इंटरनाश्मली इसलिए रहा हूं कि कुछ चीजें पर्दे के बीचे रहें तो उनका आनन्द कुछ और ही आप तो अभी ये एपिसोड अगले वीक से बनना शुरू होंगे लग लग 200 एपिसोड हम लोग बना रहे हैं ये प्रोग्राम दर्शकों के सामने या लीडियो पे चंडी है ये मेरे ख्याल से आप ही मान के चलिए कि दिवाली का हमाम आप सबके लिए किस चैनल पर आएगा ये ऐसी एक प्रेस कॉन्फरेंस हम करें को से अच और अृक्स मेरा आपके लिए खते मीटी बाते बताइं गया क्या रदा है रही छफटी बातों को कितना एडिट करें दर्म है टिवर सब्सक्राथ को एडिट करें था है ऐसे होगं कि औरिछ गए खती अधाreal प्रॉमस को ये था ब her ओग चोज paralysis बात सुनके ही तो आपके मुह में पानी चूटेगा तो उसको तो बोरी बोर्ली बढ़ेगी और शायद वो सीख होगी इतने बड़े लेजंडरी इंसा जिसके लिए घटी होगी ना उसकी जरूरी बनाई क्यों क्योंकि उसको किसी ने बोला नहीं है कि जब आदमी कलाकार बह लेजंडरी एक व्यक्ति जब वो खटी बात बोलेगा तो वो इतना जादा आप उसको कहते है ना चंगन और पानी को सब कुछ होगी उनकी ग्रोथ और बढ़ देव जी आप आयाटी से एंकर अभुडूसर बढ़ें इसके यह कैसे होगा तेखें यह सब माता और पिता का अब तो कुछ होते हैं जीन्स होते हैं आप जो पिताजी मेरे पिताजी कधावा चकते हैं और बड़े ही सुरेले की भजन गाया करते थे उसी तरस पर हम लोग कुछ आगे बढ़े लेकिन जीवन के जीवन देखा चाए तो बहुत कटिन है और देखा चाए तो बहुत सरल नतिये हैं आप कानाते हैं और आप क legis ऐन गोग में इस बात को आपको देखना हो में अफिर नहीं का जीवन होता है उसके बहुत को सीख में विए इंता है निखीन में रटा हूं यह प्रोग्राम यहां आना सुरेश जी तक मुझे पहुचाना रमन भाई का माध्यम, सचिन भाई का माध्यम यहां तक लिया है, तो मैं खुद नहीं आया, यह किसी ईश्वर की लीला है, जिसको मैं सिर्फ उन्होंने मेरी उंगले बकड़ी और मेहां तक लाया, इसमें मेरा सुएस चर्खा गाना सुनना चाह रहे थे सारे रिपोर्टर्स, उन्होंने पहले ही बोला था कि साराएंगे तो चपा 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 चर्खा चबेगे, तयानी पूरी है. करें तो गाई लेकिन साथ पर एक से बढ़कर एक तो स्टूडन्स तयार किये उसके बार में कि शेयर करेंगे आपकों से कि देखिए मैंने जिन से गाना सीखा है मेरे गुरुजी पंडित जियालाल विसंद जब मैं उनके पास आया था तो मैं गिरंगाओं से नहीं आप समझते गिरंगाओं ने गिरंगाओं जहां में बहुत है परे ले दिया दोड़े मेरे जनम महां से हैं हम तो थोड़ा भी बच्चा बड़ा होता है हमारे घरों में तो फंद्रा सोला साल की उमर में उसको नोकरी उकरी करनी पड़ती है अब बच्पन में मुझे मेरे खाल से चार साल का था तब मेरे फादर को बहुत शौब था मुजिक का उनोंने जब मुझे गाते हुए सुना ना तो उनको लगा कि यह मेरा बच्चा अच्छा गा सकता है अगर मैं इसको गाना सीखवा हुए मगर हम लोग अफोर्ड नहीं कर सकते थे तो मुझे गुरुजी के पास बाकि उन्होंने छोड़ दिया कि बंडिचे आप इसको मुझे ना इसको बैरिस्टर बनाना है ना डॉक्टर बनाना है मगर मेरा बेटा एक अच्छा गाने वाला होना चाहिए इसके लिए हम इसको इसको छोड़ देते हैं हम लोग कभी आएंगे नहीं उचेंगे भी नहीं बस आप इसको गाना सिखा दीजे तो मैं बड़ा भाकिशाली हूँ कि मेरे मदर फादर ने ये मेरे लिए सोचा तो उन्होंने कभी किसी से एक नया पैसा फीस नहीं लिए पहली बैच वो बिंसिपल स्कोल से लाए थे ऐसे ही मैं आठ या नौ साल का थाता उनके पास गया फिर जिसको सब गुरु मिल जाता है जिन्दगी में उसको सब कुछ मिल जाता है तो मैं गुरु घर में रहे के गाना सीखा मेरी बढ़ाई लिखाई पुरु लिखी तो गुरु जी के जाने के बाद मैंने सोचा कि कहां कश्मीर से आये थे हम बच्चों को अपने पैरों पे खड़ा किया है उनने तो यह जो उनने पेड लगाया है इसको अभी सीचना बढ़ा करना हमारा घर में तो म्यूजिक स्कूल जो आजी वासन आप आके रहते हैं शायर उसका निर्मान हुआ आज महां दो-ड़ाई हजार बच्चे गाना बचाना सीखते हैं उसी में से मेरे बहुत सारे स्टूडेंट्स जो आप लोग सुन रहे हैं इंदिनों स्वाप्णिल बांदोडगर है विजय प्रकाश है राभूल वईत्य है हमारा श्रेस पुरानिक है रविकान त्रिपाठी है और अभी आपने नया सुबह साल अधर्व बक्षी जो अभी-अभी जीता है वो मेरे आजीवासन का ही स्टूडेंट है तो सोची हमने यह बीड़ा उठाया है कि नई जनरेशन हम हमारे सुनने वालों के लिए इस दुनिया में लाए है तो यह हमारा बेसिक हमारा आजीवासन बनाने का यह विचार था और बहुत अच्छे से अब इस वर आजीवासन क है भब नाम है सारी दुनिया में यूजिक की दुनिया और अच्छे अच्छे पच्छे आप सुनके हैरान हो जाएए मेरे सुनने वाले माई बाप ने जो दिया है वो मेरे स्टूनेंट्स को भी मिल जाए मेरे बच्चों को भी मिल जाए है वह बहुत बढ़िया और आपने सवाल पुष्णा चाहूं लोगे जाए है